Hello gentlemen and gentle ladies, I hope अब तो आपको कॉन्फिडेंस फील हो रहा होगा। लाइक like, जो सेक्शनल कट ऑफ में आपके 20 मार्क्स भी जुगाड़ नहीं हो रहे थे, अब we have made it easy, right, कि 40 प्लस अब स्कोर हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी मैराथन कर चुके हैं पॉलिटी की, we are done with that. मतलब प्लेलिस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हो अगर आपने अभी तक नहीं देखा। One time watch, one time revision, that's it. इतना ही ज़रूरी है क्योंकि मैंने आपको बहुत स्पेसिफिक पढ़ाया है, जहाँ से क्वेश्चन निकलते हैं वही आपको फोकस कराया है ना। We have done polity, we have done geography, we have done biology, physics, economics. Economics जिसको हम बहुत इग्नोर करते थे और बहुत बच्चों ने इग्नोर कर भी दिया है, तो लेट मी टेल यू बच्चे प्लीज़ मत करो, क्योंकि सीडीएस भी अब इसका इंपॉर्टेंस जान चुकी है। पहले ओनली 5 से 6 क्वेश्चन पूछती थी, अब 10 से 12 क्वेश्चन पूछती है, है ना। डिफेंस जिससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, current affairs से भी, मिसाइल से भी और स्टैटिक जीके से भी, है ना। तो उसकी भी 1 घंटे के वीडियो है, 1.2x, 1.25x, कैसे भी करके आप इस वीडियो को ख़त्म करोगे, है ना। अपकमिंग वीडियोस का बता दूं, हिस्ट्री तुरंत से आने वाली है एक दो दिन में। We will do chemistry also. Current affairs में one part has already been done, इसी चैनल पे ढूंढ लेना। आज हम वो सेक्शन करने वाले हैं जो आप हमेशा छोड़ के आते हो, क्वेश्चन पढ़ते हो, एक लाइन पढ़ते हो and you are like I am not, you know, we are not same bro, और आप स्किप मार के आगे चले जाते हो। तो बेसिकली उन क्वेश्चंस को डील करना है, क्योंकि एग्जैक्टली बताऊं, economic survey, forest survey और बजट ऐसे टॉपिक्स हैं जो सीडीएस बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं पूछता है, ठीक है। गवर्नमेंट खुद एक बहुत अच्छे अच्छे पोस्टर्स बनाती हैं इनके बारे में जो हम पढ़ते नहीं हैं और बहुत लोग इसे पढ़ाते भी नहीं हैं। I don't know why, what's the reason behind. CDS तो आसान क्वेश्चंस ही पूछती हैं, तो बेसिकली उन्हीं पोस्टर्स को आज हम स्टडी करने वाले हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ओके। और अपकमिंग वीडियोस हैं आपकी जो श्योर शॉर्ट टॉपिक्स हैं आपके, government scheme, awards and honours, reports and indices, and will do final current affairs जितने बच चुके हैं, ठीक है। जो इसमें सब कुछ आ जाता है आपके स्पोर्ट्स, current affairs वगैरह सब कुछ इसी में ही इंक्लूडेड है, राइट। सो अगर गलती से अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो make sure you do it, वरना आप ये सब कुछ मिस कर जाओगे। और अगर इससे पहले वाला नहीं देखा तो भाई बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, सीडीएस एग्जाम में मेरी बहुत याद आने वाली है, राइट। तो याद मत करना, बस इन चीज़ों को पढ़ लेना। Talking about this particular video, forest survey से हम शुरू करते हैं, ठीक है। नहीं, बिल्कुल हौसला मत तोड़ना, सब कुछ समझ में आ जाएगा। Will do in very simple way, ठीक है। ओके, Forest Survey जो है, Forest Survey अपना एक रिपोर्ट रिलीज करती है हर 2 साल में एक बार, तभी इसको बाइनियल रिपोर्ट बोला जाता है, राइट। ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021।
2021 का हम क्यों स्टडी करेंगे, उसके इंपॉर्टेंट टेक अवेज क्यों लेंगे, क्योंकि ये दो साल में एक बार रिलीज होता है, 2021 में हुआ था एंड 2023 का येट टू बी रिलीज्ड। तो हम लास्ट लेटेस्ट वाला ही डिस्कस करेंगे, वही हमारा current affairs में आ सकता है। ठीक है, सबसे पहले जो Forest Survey वाला डिपार्टमेंट है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे आता है? देहरादून में, उत्तराखंड, राइट। कौन से मिनिस्ट्री के अंदर ये काम करता है? Ministry of environment forest and climate change. बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है, ध्यान में रखना इसको, ठीक है। ओके, इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? 1981 में। अच्छा, ये कहता क्या है? ये एक मेजर बात ये कहता है कि पूरे देश के अंदर एटलीस्ट 33% शुड बी अंडर फॉरेस्ट कवर या ट्री कवर, जो भी आप कहो। मतलब रेस्ट 77% में आप कुछ भी कर सकते हो, रेसिडेंशियल कॉलोनीज एस्टैब्लिश कर सकते हो, you can establish industries also, या वो बंजर ज़मीन की तरह खाली भी रह सकती है, बट 33% शुड गो फॉर फॉरेस्ट, ठीक है, ऐसा कहता है ये। बट, uh, रिसेंट रिपोर्ट ने रिलीज़ किया है कि अभी भी हम अपने टारगेट से पीछे चल रहे हैं, ओनली 21.71% फॉरेस्ट कवर है हमारे टोटल इंडिया का, ठीक है, टोटल इंडिया का 21.71% है। या दूसरे, uh, पिछले सालों से it is little more, but still जो 33% वाला टारगेट है उससे हम थोड़ा पीछे चल रहे हैं। ओके, कुछ फैक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं जहां से एक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं। मैक्सिमम एफसी क्या होता है? फॉरेस्ट कवर, मतलब this is not official abbreviation, ये मैंने बनाया है ऑफ कोर्स। मैक्सिमम एफसी एरिया वाइज की बात करें, वैसे एरिया वाइज और परसेंटेज वाइज क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इससे पहले तो आप क्वेश्चन देखते ही नहीं थे ये सारे Economic Survey वाले और Budget वाले, है ना। बट अब देखना कि एरिया वाइज पूछ रहा है या परसेंटेज वाइज पूछ रहा है। एरिया वाइज पूछ रहा है तो मध्य प्रदेश ने टॉप किया है, सबसे ज़्यादा एरिया, मतलब सबसे ज़्यादा यहाँ पे आपको फॉरेस्ट देखने को मिलता है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश एंड उसके बाद छत्तीसगढ़। परसेंटेज वाइज बात करें तो मिजोरम में सबसे ज़्यादा परसेंटेज ऑफ फॉरेस्ट है, मतलब यहाँ पे आप लगा लो 84% फॉरेस्ट है। वाओ, कितना लश ग्रीन स्टेट होगा ये, है ना। अच्छा, मुझे बताना मिजोरम से कौन-कौन है यहाँ पे, ठीक है, और बताना कि how Mizoram actually looks like. I, it is beautiful place to visit. Arunachal Pradesh लगभग यहाँ पे 78% फॉरेस्ट है और उसके बाद आता है मेघालय, राइट, मेघालय। उसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ फॉरेस्ट पे कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेनली चार तरीके के होते हैं फॉरेस्ट और इसके बाद के होते हैं नॉन फॉरेस्ट एरियाज। एक्चुअली इनको बोला जाता है very dense forest. Very dense किसको बोला जाएगा? अगर उनका कैनोपी कवर 70% से भी ज़्यादा है। अब कैनोपी कवर क्या होता है?
पेड़ होता है ना इस तरीके का, ऊपर इतना लश ग्रीन ट्रायंगल जैसे ऊपर उभरता है, that is your canopy cover. अगर वो 70% से भी ज़्यादा हो तो it is very dense forest. अगर वो 70% से कम और 40% से ज़्यादा हो कैनोपी कवर, तो उसको डेंस फॉरेस्ट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? डेंस फॉरेस्ट बोला जाता है, ठीक है। ओपन फॉरेस्ट बोला जाता है अगर 10% से 40% के बीच में कैनोपी कवर हो और 10% से भी कम हो तो उसको स्क्रब बोला जाता है, ठीक है। ये अपने नोट्स में मेंशन कर लेना। I want you to do some effort ताकि ये चीज़ें आपको याद रहें, राइट। स्क्रब बोला जाता है, very dense, dense, open forest and scrub, these are classification of forest. बाकी कुछ स्टैटिक चीज़ों के बारे में बताऊं जो स्टेटमेंट्स में आप नहीं सॉल्व कर पाते हो। पहली नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी कब रिलीज हुई थी? 1952 में रिलीज हुई थी। वन महोत्सव, ये वन महोत्सव और चिपको मूवमेंट जो है ना, basically that is the way to protect forest, ठीक है। फॉरेस्ट कवर को इंक्रीज करने का एक जरिया था वन महोत्सव। आपने भी स्कूल और कॉलेज में किया होगा, है ना। पेड़ तो उगा देते हो, पानी का पता नहीं कौन दे रहा है फिर उसको, है ना। That is very bad part, but हाँ करते थे, वन महोत्सव करते थे। क्या करते थे हम उसमें? पेड़ उगाते थे नए, है ना। ये स्टार्ट किसने किया था? के के मुंशी ने स्टार्ट किया था। चिपको मूवमेंट की बात करें, चिपको मूवमेंट क्या था कि अगर कोई भी पेड़ काटने आ रहे हैं तो उनके जो नेटिव्स थे उनको इतना ज़्यादा प्यार था फॉरेस्ट और ट्रीज से, तो वो जाके चिपक जाते थे कि before you cut the tree you have to kill me. इस तरीके का मूवमेंट था which was started under the leadership of Sundar Lal Bahuguna, ठीक है। बाकी क्या कहता है ये रिपोर्ट? ये रिपोर्ट कहता है कि आ, देखो एक चीज़ होती है जिसका नाम होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है कि भाई चलो हमें फॉरेस्ट को तो संभालना है बट या डेवलपमेंट भी करना है, तो डेवलपमेंट कुछ इस तरीके से करे कि वो सस्टेनेबल हो। सस्टेनेबल मतलब बहुत ज़्यादा नेचर को भी हर्ट ना हो, but still we are able to become a developed country, ठीक है। तो उसके लिए कहते हैं कि हिल्स में 60% आपकी फॉरेस्ट कवर होगा तो चलेगा, क्योंकि वहाँ पे वेजिटे-, वेजिटेशन भी इतनी सपोर्टिव होती है, प्लस हैबिटेबल नहीं होता, वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हो सकता। प्लेन्स में ज़्यादा रेसिडेंशियल कॉलोनीज होती है, ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, तो यहाँ पे 20% फॉरेस्ट कवर होगा तो चलेगा, but overall it should be 33%। जो हमारे रिपोर्ट ने सजेस्ट किया है 33% ओवरऑल पूरे देश में आपका होना चाहिए फॉरेस्ट कवर, बट हाँ प्लेन्स में कम होगा तो चलेगा, बट उसको कंपनसेट करने के लिए हिल्स पे तो एटलीस्ट 60% होना चाहिए।
और क्या स्पेशल बात है ये 2021 के सर्वे रिपोर्ट में? ये इतनी स्पेशल बात ये है कि ये पहली बार it has done for the very first time क्या किया है, टाइगर रिजर्व्स, टाइगर कॉरिडोर्स और गिर फॉरेस्ट के फॉरेस्ट कवर को भी कैलकुलेट किया है। मतलब पहले नहीं किया जा, जाता था, ये रीसेंट रिपोर्ट में किया जा रहा है। गिर फॉरेस्ट जहाँ पे इंडिया के सिर्फ और सिर्फ यहाँ एशियाटिक लायंस वहीं पे मौजूद है। गिर फॉरेस्ट कहाँ पे है ये गिर फॉरेस्ट? गुजरात में, राइट। तो ये एक स्पेशल बात है। आगे चलते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो वन लाइनर में आ सकती है। मंग्रोव्स के बारे में बहुत कुछ कहता है हमारा forest survey. Largest mangrove area कहाँ पे है? कॉन्टिनेंट वाइज बात करें तो एशिया में ही है। कंट्री वाइज, एरिया वाइज बात करें तो इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा मैंग्रोव्स आपको देखने को मिलेंगे, 19%। मतलब एक बार पूरा टेबल अच्छे से पढ़ लेना। You will get the PDF on Telegram DEFENCE MANIA, या तो DEFENCE MANIA 2.0 ऐप पे आपको फ्री नोट्स के अंदर जो सारे नोट्स मैंने आपको दे रखे हैं पहले के मैराथन के, इंग्लिश की प्रैक्टिस शीट वगैरह, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो भी दे रखे हैं, उसी के साथ साथ आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी फ्री नोट सेक्शन के अंदर। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में, वो आराम से पढ़ते रहना, ठीक है। Okay, mangrove cover in India की बात करें तो 0.15% ये पूरे वर्ल्ड में कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। 2021 में इंक्रीज देखा गया है इन मैंग्रोव। जो 3 स्टेट्स हैं जिन्होंने इंक्रीज दिखाया है मैंग्रोव में, वो है उड़ीसा, सबसे ज़्यादा उड़ीसा में इंक्रीज है मैंग्रोव्स का, उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद, अ, केरला में, कर्नाटका में, सॉरी कर्नाटका में, ठीक है। तो ये थी मैंग्रोव की स्टोरी। टाइगर रिजर्व्स को भी इस बार ऐड किया गया है, तो सबसे ज़्यादा टाइगर्स आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, दोनों में छः-छः टाइगर्स आपको मिल, मिल जाएंगे। बाकी जो इम्पोर्टेंट, ये सारे देखो इम्पोर्टेंट है। आप ज्योग्राफी का क्वेश्चन समझते हो ना इसको कि कौन से नेशनल पार्क पूछ लिए, कौन से टाइगर रिजर्व पूछ लिए, ज़्यादातर वो पूछे जाते हैं, मैक्सिमम चांसेस हैं जो current affairs में मेंशन्ड हो। जैसे नागार्जुन, अ, सागर श्री सलाम, ये आंध्र प्रदेश में है, इसका सबसे ज़्यादा एक्सटेंट है टाइगर रिजर्व्स में। उसके बाद आता है मानस आपके जो असम में है, इंद्रावती जो छत्तीसगढ़ में है। सबसे छोटा आपको टाइगर रिजर्व का एक्सटेंट कहाँ देखने को मिलेगा? औरंग, दैट इज इन असम, ठीक है, ओके। सबसे ज्यादा टाइगर्स कहाँ देखने को मिलेंगे? कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में। कहाँ है ये? उत्तराखंड में। टाइगर डेंसिटी सबसे ज्यादा कहाँ पे है? सेम कॉर्बेट में, ठीक है, सेम कॉर्बेट में। इसी तरीके से आपको ये पूरा टेबल स्टडी करना है। बात रही बैम्बू की, कभी-कभी बैम्बू के क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। देखो bamboo in India, bamboo grows naturally throughout the country, सिवाय इन द कश्मीर रीजन। इसके अलावा लगभग हर जगह बैम्बू ग्रो होता है, है ना।
सबसे ज्यादा बैम्बू कहाँ देखने को मिल सकता है? मध्य प्रदेश में। परसेंटेज वाइज भी मध्य प्रदेश में, ठीक है, परसेंटेज वाइज भी मध्य प्रदेश में। इंक्रीज सबसे ज्यादा मिजोरम में देखा गया है, सबसे ज़्यादा डिक्रीज भी मध्य प्रदेश में है और प्योर बैम्बू आपको मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। इतनी बात याद रहेगी, ठीक है, इतनी बात याद रही तो अब आते हैं Economic Survey में, और यहाँ पे थोड़ा सा सीरियस हो जाना क्योंकि थोड़े से दिमाग की ज़रूरत पड़ेगी, राइट। Economic Survey ऐसे ही बता देती हूँ, कुछ इस तरीके से दिखता है आपका 2023 का Economic Survey, और ये एक एनुअल स्टेटमेंट है। कैसा है? एनुअल है। एनुअल का मतलब हर साल रिलीज होता है, ठीक है। कौन रिलीज करता है इसको? Ministry of finance. Check the previous financial year, मतलब पिछले फाइनेंशियल ईयर्स में क्या अच्छा हुआ, क्या बुरा हुआ, व्हाट कुड बी बेटर, ये Economic Survey है। कौन प्रिपेयर करता है इसको? Department of economic affairs under the guidance of chief economic adviser. Comment में आप मुझे लिख के बताओगे कि अभी का करंट चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है, ठीक है। अच्छा, ये इवेंट एक्चुअली ही कंपलसरी इवेंट नहीं है, पता है, कॉन्स्टिट्यूशन नहीं कहता कि आपको ये करने की ज़रूरत है, बट फैशन है, हम करते हैं। कब करते हैं? जनरली बजट जिस दिन पेश होता है ना, उसके एक दिन पहले हम Economic Survey स्टडी करते हैं कि पिछले साल में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। पहली बार Economic Survey कब हुआ था? 1950, 1951 के दौरान हुआ था, ठीक है। अब अपनी आंख, कान, नाक सब कुछ खोल लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ आने वाली है, ठीक है। इस चीज़ को बहुत ध्यान से, पीआईबी ने बहुत अच्छे अच्छे पोस्टर्स बना रखे हैं, वही बेसिकली हमें बजट के लिए और Economic Survey के लिए स्टडी करना है, बहुत ध्यान से देखना। जीडीपी ग्रोथ, जीडीपी ग्रोथ कितनी प्रिडिक्ट की गई है? अगर हम 22-23 साल की बात करें 7% है, 23-24 मतलब अपकमिंग ईयर की बात करें तो 6 टू 6.8%, 6.8% जीडीपी, मतलब ये वन लाइनर्स के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। 6.8 जीडीपी ग्रोथ रेट हमने एज्यूम करी है इन द Economic Survey, ठीक है। हमारा फिस्कल डेफिसिट कितना होगा? 6.4%, ठीक है, इन इन दिस ईयर। अभी जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर था हमारा इकोनॉमिक, uh, फिस्कल डेफिसिट 6.4% रहा है। फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या है? फिस्कल डेफिसिट का मतलब ये है गवर्नमेंट का खर्चा बहुत ज़्यादा है, कमाई कम है, ठीक है, कमाई कम है। अगर आप एक रुपया खर्च करते हो और अठन्नी ही आप कमाते हो तो वो फिस्कल डेफिसिट हो गया, ठीक है। उसके बाद फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, ये सारी चीज़ ऐसी हैं कि आपको दो मिनट वीडियो पॉज करके इसको, इसके जो डिजिट्स हैं वो याद करने पड़ेंगे, ठीक है। नज़र घुमाना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की बात करें तो 563 यूएस बिलियन डॉलर्स ये हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है। एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो 3.5 परसेंट तक हम बढ़े हैं। इंडस्ट्रियल ग्रोथ हमें 4.1 परसेंट है। आप देखोगे कि जो कोविड वाला एरिया है ना, वहाँ पे सब नेगेटिव ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, है ना, सारी नेगेटिव ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे भी जीडीपी में देख लो माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट हो गया था जब कोविड आया था। सर्विसेज की बात करें, सर्विसेज में 9.1 परसेंट आपकी ग्रोथ रेट है और इन्फ्लेशन, ये सारे टर्म्स आपको समझ आ गए होंगे जब आपने इकोनॉमिक्स की वो जो दो घंटे की वीडियो है इसी चैनल पे वो देख ली होगी, है ना, कंप्लीट वीडियो, तब आपको समझ में आया होगा इन्फ्लेशन क्या होता है, महँगाई का बढ़ना, उसको इन्फ्लेशन बोला जाता है, राइट। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये एक डिजिट याद रखना, खासकर इस साल का जो है ना वो याद रखना, ठीक है। कुछ चीज़ें Economic Survey के बारे में पढ़ लेते हैं, क्या-क्या कहता है। अच्छा, जिसमें जित-, जितनी भी स्कीम्स इसमें मेंशन्ड है ना, उसका हम अलग वीडियो बनाएँगे। सारी गवर्नमेंट स्कीम, उसमें जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, कितना बजट एलोकेशन है, क्या एम है, है ना, ये सारे questions. Okay, external sector, we are watchful for that, we are hopeful for that. हमने मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट शुरू किया है, 332 बिलियन यूएस डॉलर्स हम उसमें कमा भी चुके हैं, that is growth of 16%। ठीक है, India seventh largest services exporter है। ठीक है, India seventh largest service exporter है। ये समरीज हैं, सिर्फ इसको सुन लो, आप जब क्वेश्चन में देखोगे आप सही कर पाओगे। ठीक है, अब हमें रेमिटेंसेस सबसे ज़्यादा मिलते हैं। रेमिटेंस क्या होता है? इकोनॉमिक्स की वीडियो उसमें बताया हुआ था। इसका मतलब ये है कि बाहर का पैसा इंडिया में आना किस तरीके से आएगा? अगर मेरे पेरेंट्स या मेरे कज़न, मेरा भाई, मेरी बहन अगर फॉरेन में हैं, वो वहाँ जॉब करते हैं, वो पैसे कमा के अगर मुझे देते हैं, आई एम इन इंडिया, तो मतलब फॉरेन का पैसा इंडिया में आ रहा है, उसको बोला जाता है रेमिटेंस। तो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस इंडिया में देखा गया था, कितना? हंड्रेड बिलियन डॉलर्स, इतना हमें बाहर से पैसा मिला था रेमिटेंसेस के उसमें। India has got highest remittances. Okay, India better placed in terms of comfortable forex reserve. Forex reserves का मतलब क्या है? फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारा अच्छा है, हमारा डेट रेशियो भी कम है, ये अच्छी बातें हैं इसमें। सर्विसेज की बात करें तो स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हमें देखने को मिली है सर्विसेज सेक्टर में। ठीक है, PMI services witnessed strongest expansion. ये मैं क्यों यहाँ पे आपके साथ रीड कर रही हूँ, क्योंकि आपने आई बेट आपने कभी रीड नहीं किया होगा, एक बार रीड करना इंपॉर्टेंट है, ये सारी गवर्नमेंट की इंफॉर्मेशन है, ठीक है। हमने क्रेडिट ग्रोथ देखा है 16% का, हमने 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स को अनाउंस किया है, फैशन, ग्रोसरी, मर्चेंडाइज, इन सबको हमने नियरली कैप्चर कर लिया है, 2/3 ऑफ इंडियन इकोनो-, ई कॉमर्स मार्केट टू 2027 तक हम कर लेंगे। ये है सर्विसेज सेक्टर जिसमें हम 7th लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हैं, ठीक है। बाकी जितनी भी यहाँ पे प्लान्स हैं, जैसे पीएम गगन शक्ति है, जो that is the national master plan for seamless movement of people and goods, Gati Shakti, national monetisation pipeline, UPI has touched the highest ever mark, मतलब अब तो सब यूपीआई यूज करते हैं, छोटे से छोटा जो ठेले वाला होता है उसके पास भी यूपीआई का ऑप्शन होता है। National logistics policy for making Indian logistic competitive globally, capacity of major ports nearly doubled in 8 years. ये हम मतलब रिव्यू करते हैं क्या क्या अच्छा हुआ, कहाँ कहाँ इम्प्रूव कर सकते हैं हम, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको एक्चुअली एसएसबी में भी काम आ सकती है, जब आप लेक्चरेट बताओगे, आप ग्रुप डिस्कशन में कुछ बोलोगे कि इंडिया का डेवलपमेंट कैसा हो रहा है और क्या क्या चीज़ें और की जा सकती हैं, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बात करें बजट की, देखो एक दिन पहले आता है Economic Survey, एक दिन बाद आता है बजट। जो लाल, लाल पोर्टफोलियो के साथ हमारा, हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो लेके तैयार हो जाती हैं। एक्चुअली उसका असली नाम पता है क्या है? जैसे घर में तो हमें बंटी, पिट्टू, बिट्टू सब बुलाते हैं, वैसे ही इसको निक नेम से बजट बुलाया जाता है, बट स्कूल का नाम हमारा डिफरेंट होता है ना, वैसे ही इसका फॉर्मल नेम है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। जो पॉलिटी अगर जिन बच्चों ने अच्छे से पूरी 6 घंटे की पढ़ ली होगी, they knows annual financial statement article 112 में मेंशन्ड है। बजट कहीं पर भी मेंशन नहीं मिलेगा कॉन्स्टिट्यूशन में, बजट नाम से कुछ भी नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, कुछ नहीं मिलेगा आपको, आपको मिलेगा एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नाम से, जो कि आपका हिसाब किताब होता है 1 अप्रैल टू 31 मार्च। इसी को फाइनेंशियल ईयर बोला जाता है, राइट। 1 जैन टू 31 दिसंबर तो हमारा नॉर्मल न्यू ईयर होता है, मतलब नॉर्मल ईयर की कैलकुलेशन, बट फाइनेंशियल ईयर आपका स्टार्ट होता है 1 अप्रैल से और एंड होता है 31 मार्च को। बजट का टर्म आपको कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं मिलता। बजट को प्रिपेयर कौन करता है? इकोनॉमिक अफेयर्स का डिपार्टमेंट इन फाइनेंस मिनिस्ट्री, ठीक है। जो इस बार का बजट है that is very very special. क्यों स्पेशल है? क्योंकि हम अमृत काल में एंटर करने जा रहे हैं। 2047 में हम 100 साल हो जाएँगे आज़ादी को पाए, तो इसको हम अमृत काल बुला रहे हैं, ठीक है। तो हमने अभी एस्टिमेट किया है कि हमारा देश 7% से ग्रो होगा। तो ये अमृत काल के अंतर्गत कुछ प्रायोरिटी सेट की है कि अब हमारी सात प्रायोरिटी होगी और हम उसी पे बहुत ज़्यादा फोकस से काम करेंगे। हमारी क्या-क्या सात प्रायोरिटीज है? Inclusive development, reaching the last mile, infrastructure and investment, unleashing the potential, green growth, youth power, financial sector. मतलब इन्होंने गोल्स बना दिए हैं। हमें एजुकेशन में आगे बढ़ना है, हमें रिसर्च में आगे बढ़ना है, हमें एग्रीकल्चर में आगे बढ़ना है, हमें डिजिटल, डिजिटलाइजेशन में आगे बढ़ना है, हमें हर टाइप्स में डेवलपमेंट करना है। ठीक है, अमृत काल का बजट इसको बोला गया। ठीक है, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसके बारे में, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, एक आध दो क्वेश्चन आ जाते हैं। Journey to India at the rate hundred, जब हम हंड्रेड साल पूरे करेंगे। चार इन ट्रांसफॉर्मेटिव अपॉर्चुनिटीज हैं हमारे पास। इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन जिसमें सबसे ज्यादा बड़ा है, 81 lakh self help group under day N R L M to be transform, transformed into large producer enterprise. मतलब आप ये समझ सकते हो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट हो रहा है विमेन का। उसके बाद पीएम विकास योजना, योजना के बारे में हम सेपरेट, अ, वीडियो बनाएंगे, so don't worry for that. लेकिन समझ लो, इसकी फुल फॉर्म याद कर लो, क्योंकि एक दो एक दो बार देखते जाओगे तब जाके याद रहेगा, वरना कंफ्यूज हो जाओगे। पीएम विकास क्या होता है? पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान, मतलब इसके अंदर फिनेंशियल सपोर्ट मिलेगा, स्किल ट्रेनिंग मिलेगी और ट्रेडिशनल आर्टिसंस को सपोर्ट मिलेगा बेसिकली। ठीक है, हम टूरिज्म पे काम करेंगे, ग्रीन ग्रोथ पे काम करेंगे। इसके अलावा क्या करने वाले हैं, टैक्स, डायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स कुछ हैं, जैसे एमएसएमई और professional, to enhance the limit of presumptive taxation to 3 crores from MSME and 75 crores from the professional with the cash payments less than 5%. Tax, ये बेसिकली टैक्स परसेंटेज बढ़ाने की बात कर रहे हैं। Corporation 15% concessional tax to promote new manufacturing cooperative society. अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटी बना रहे हो तो 15% का आपको कंसेशनल टैक्स मिल जाएगा। ठीक है, startups, the date of incorporation of income tax benefits to the startups extended to 2024. जो भी स्टार्टअप्स में रजिस्टर्ड है उनको 2024 तक बेनिफिट्स मिल जाएंगे। ठीक है, अग्निवीर्स की जो, जो भी टैक्स एग्जेम्पशंस है on the payment received from Agniveer corpus fund, उनको टैक्स एग्जाम्पशन मिल जाएगा अग्निवीर्स को। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए। ठीक है, ये सारे पॉइंट्स है ना, लर्न करते हुए चलना, एक बार रीड करना बनता है फिर तो आपके दिमाग में छप ही जाएगा। इनडायरेक्ट टैक्स प्रपोजल्स कहाँ से आ रहे हैं? ग्रीन मोबिलिटी से। मतलब ये जो एक्साइज ड्यूटी है ऑन जीएसटी पेड, कंप्रेस्ड बायोगैस में, उसको एग्जेम्प्ट करने की बात कर रही हैं। ठीक है, अब क्या क्या एग्जेम्पशन में है अब आप ध्यान रखना। कंप्रेस्ड बायोगैस पे जो जीएसटी पेड है वो एग्जेम्पशन में है। इलेक्ट्रॉनिक्स में हमने सोचा है कि हम कस्टम ड्यूटी में on import of certain parts of mobile phones, मतलब जो हम अभी मैन्युफैक्चर नहीं कर पा रहे हैं कुछ मोबाइल के पार्ट्स, वो हम बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, उस पर इंपोर्ट ड्यूटी कम की जाएगी, है ना, इंपोर्ट ड्यूटी कम की जाएगी। Custom duty on open sales जो टीवी के हैं वो कम किए जाएंगे। इलेक्ट्रिकल्स में भी आपकी सारी कस्टम ड्यूटी को कम करने की बात कर रहे हैं। पेट्रोकेमिकल्स, केमिकल, मतलब जितनी भी चीज़ हम इंपोर्ट कर रहे हैं ना उस पर इंपोर्ट ड्यूटी कम कर देंगे ताकि अफोर्डेबल हो सके। उसके अलावा मरीन प्रोडक्ट्स में भी ड्यूटी को कम किया जा रहा है ताकि for domestic manufacture of shrimp feed, ताकि रॉ मटेरियल बाहर से आ सके and we can manufacture it. Lab grown diamonds, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, to reduce the basic custom duty on seeds used in their manufacturing. अब हम लैब मेड डायमंड्स पे भी कॉन्सेंट्रेट करने वाले हैं। प्रेशियस मेटल्स की बात करें तो, तो इसमें कस्टम ड्यूटी बढ़ने वाली है गोल्ड और प्लेटिनियम में। सिल्वर डोर, बार आर्टिकल्स, ये सारे की सारी कस्टम ड्यूटी बढ़ने वाली है। कंपाउंडेड रबर की बात करें, इस पे भी आप 10 टू 25% इंक्रीज्ड टैक्स देखोगे। मतलब कहाँ बढ़ रहा है कहाँ, थोड़ा सा ये बोरिंग लग सकता है, बट एक आध दो क्वेश्चन सही कर जाओगे यार, और ये बहुत मैटर करता है, you know, आप मेरिट में एक एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मैटर करता है। बहुत लंबी वीडियो नहीं है, you can do it. Cigarettes की बात करें, 16% प्राइस हाइक किया गया है इसमें। यूथ पावर पे इक्वली फोकस किया जा रहा है। अमृत पीढ़ी बोला जा रहा है इसको। अमृत पीढ़ी पे कैसे काम होना चाहिए। पीएम, अ, कौशल विकास योजना, इसमें job training, industrial participation, AI, robotics वगैरह सिखाया जाएगा। Skill India digital platform build करने की बात कर रहे हैं, जहां पे डिजिटलाइजेशन को बहुत इजी और नोन बनाया जाएगा, है ना। इसके अलावा नेशनल अप्रेंटिस प्रमोशन स्कीम, जहां पे 47 लाख यूथ को, अ, बेसिकली कह सकते हो स्टाइपेंड दिया जाएगा या स्कॉलरशिप दी जाएगी। टूरिज्म को बूस्ट किया जाएगा, 50 ऐसे डेस्टिनेशंस को सिलेक्ट किया जाएगा जहां पे टूरिज्म इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि उससे बहुत पैसा आता है, है ना। यूनिटी मॉल्स बनाए जाएंगे, यूनिटी मॉल्स जहाँ पे हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स भी मिले, जीआई टैग्स वाले प्रोडक्ट्स भी मिले, ताकि टूरिस्ट आए तो खरीद के भी तो जाएंगे कुछ सोवेनियर की तरह।
फिर इनकम टैक्स पे न्यू टैक्स रिजीम्स बनाए गए, है ना, जिसके अंतर्गत सात लाख से अंदर अंदर जो कमाते हैं उनको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, है ना, उनको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। इस तरीके से न्यू टैक्स रेट्स को इंक्री मतलब इंट्रोड्यूस किया है। ओके, उसके अलावा यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है सेवन लैक्स के अंतर्गत एनुअली, मतलब एक साल में अगर सात लाख से नीचे आप कमाते हो तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। सरचार्ज को भी कम किया गया है। अब ये सरचार्ज क्या होता है, ये तो भाई इकोनॉमिक्स की वीडियो को ही आपको देखनी पड़ेगी। सरचार्ज को भी 37% से 25% कम कर दिया गया है, ठीक है, ओके। उसके अलावा हम ग्रीन ग्रोथ पे भी काम कर रहे हैं। ग्रीन ग्रोथ पे काम करना मतलब moving towards the towards the achievement of climate goals. अभी हमें क्लाइमेट गोल्स को, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कर रहे थे ना हम, तो तो क्लाइमेट गोल्स को भी हमें पूरा करना पड़ेगा। ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम हमने लॉन्च किया है ताकि सस्टेनेबल एक्शंस को जस्टिफाई कर सके। हम पीएम प्रणाम, आगे मैंने इसके बारे में बताया है, पॉइंट्स बताए हैं पीएम प्रणाम के बारे में, वहाँ हम देखेंगे। गोवर्धन स्कीम जो कि वेस्ट टू वेल्थ प्लांट्स बनाने के लिए हमने की है। मिष्टी स्कीम मैंग्रोव प्लांटेशन के लिए, ये देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि मिष्टी स्कीम एक्चुअली किससे रिलेटेड है, mangrove plantation across the coast line के लिए है। Amrit Dharohar to be implemented over next three years for optimal usage of wetlands. Amrit Dharohar क्या है, आपके वेटलैंड प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में समझो। एलिमिनेशन जो हमारा गोल होता है ना, हम कितने साल में पूरा करेंगे, ये क्वेश्चन एक एक तो पूछा ही जाता है। या तो पूछा जाता है कि डब्ल्यू एच ओ ने कौन सी कंट्री को कौन सा डिसीज फ्री बता दिया है ना, जैसे मलेरिया को डिसीज फ्री कौन सा कौन सा कंट्री ने डिसीज फ्री बोल दिया है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी हमने सिकल सेल अनीमिया को ट्वेंटी फोर्टी सेवन, जब हमारे सौ साल हो जाएंगे इंडिपेंडेंस के, तब हमने सोचा है कि तब तक हम सिकल सेल अनीमिया को हटा देंगे। सिकल सेल अनीमिया को हमने बायोलॉजी में भी पढ़ा था, याद आ रहा है कि हमारे आरबीसीज उसमें सिकल सेल हो, सिकल शेप के हो जाते हैं, वो ज़्यादा हीमोग्लोबिन कैरी नहीं करते, ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी नहीं करते, है ना, तो हमें बेसिकली अनीमिया हो जाता है। ये एक जेनेटिक डिसीज़ भी है। अब मुझे आप कमेंट करके बताओगे कि ये किसकी सब्सटीट्यूशन, ये बेसिकली सिकल सेल अनीमिया होता क्यों है, है ना, वो था ना ग्लूटामिक एसिड वेलिन, क्या होता है, I am not going to tell you, you have to tell me the comment section. और आप मुझे आंसर दोगे ना तो I get, you only will get to know कि आप यहाँ तक पहुँच चुके हो। बहुत लोग तो बोर हो गए, छोड़ चुके होंगे, उनमें उनमें इतना डिसिप्लिन और डेडिकेशन है ही नहीं भाई। तो आप अपना नाम फायर के साथ लिखना और इसका आंसर भी ज़रूर लिखना। नहीं पता वीडियो में जाके देखो, या तो एटलीस्ट गूगल तो कर ही सकते हो यार, तो आपको खुद को पता चलेगा, you know. अब ज़रूर लिखना।
इसके बारे में, तो you will get to know कि आपके लिए एक्चुअली कंपटीशन बहुत कम है यार, सीरियस कैंडिडेट्स बहुत कम है। मतलब लोग तो बहुत ज़्यादा एग्जाम में प्योर करते हैं, बट सीरियस कैंडिडेट कहाँ, आपकी तरह आप अभी तक टिके हुए हो। आपको बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा भी नहीं लग रहा है ये टॉपिक क्योंकि आप कभी नहीं पढ़ते उस टॉपिक को, but you are still here, I love you for that. ठीक है, और अच्छी बात बताती हूँ मैं, हम मिलेट्स को श्री अन्ना कह के बुलाते हैं। श्री अन्ना ये हमारा सॉफ्ट पावर है। सॉफ्ट पावर क्यों है? क्योंकि हम इसके लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं। किसके? मिलेट्स के, और सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स हैं। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Indian Institute of Millet Research कहाँ पे है? हैदराबाद में है। ठीक है, हैदराबाद में। इतनी चीज़ें याद रहनी चाहिए। फिर भारत श्री के बारे में बजट में डिस्कशन हुआ था। भारत श्री क्या है? शेड रिपोजिटरी ऑफ इंस्क्रिप्शंस। क्या है? शेड रिपोजिटरी ऑफ इंस्क्रिप्शंस। ये क्या करेगा भारत श्री? बेसिकली जितने भी एंशिएंट इंस्क्रिप्शंस हैं ना, उसका डिजिटलाइजेशन करेगा, ताकि हमारी हिस्ट्री हमारे साथ बहुत ज़्यादा हैंडी हो जाए, उसको अप्रोच करना भी हैंडी हो जाए। ठीक है, फिर गवर्नमेंट ने प्लान किया है 5% कंप्रेस्ड बायोगैस मैंडेट लगा दे with the all entities marketing natural gas in India. फिर आता है पीएम प्रणाम, ये परसेंटेज पूछे जाते हैं, ठीक है, तो डिजिट्स में गड़बड़ी मत करना। PM Pranam, programme for restoration awareness, ये फुल फॉर्म है, देखो, programme for restoration awareness nourishment amelioration of mother earth will be launched to incentivize states and UTs to promote alternate fertilizers. तो पीएम प्रणाम किसका है? लास्ट में जाके पता चला ये अल्टरनेट फर्टिलाइजर्स को यूज करने के पीछे की स्कीम है। ठीक है, बजट के बारे में कुछ फैक्ट्स अगर हम जान ले, इंडिया का पहला बजट पेश हुआ था 1960 में। 1960 में father of Indian budget system किसको बोला जाता है? जेम्स विल्सन को बोला जाता है। ईस्ट इंडिया कंपनी से बिलोंग करते थे ये। 1960 में इन्होंने पहली बार बजट को पेश किया था। इंडिपेंडेंट इंडिया की बात करें तो फाइनेंस मिनिस्टर आर के शनमुखम चेट्टी ने इसको प्रेजेंट किया था। रिपब्लिक इंडिया की बात करें, देखो यहाँ पे ना छोटे छोटे टर्म्स पे ध्यान देना। रिपब्लिक इंडिया में सबसे पहले किसने प्रेजेंट किया था? जॉन मथाई ने 1950 में। ठीक है, ओके। सबसे पहले ना एकवर्थ कमेटी थी, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रही हूँ। एकवर्थ कमेटी थी, उन्होंने रेलवे बजट और जनरल बजट को अलग कर दिया। मतलब कुछ साल पहले की बात है जब रेलवे बजट अलग रिलीज होता था, जनरल बजट अलग रिलीज होता था। 1924 में एकवर्थ कमेटी के नतीजे हैं ये। बट हम 2016 में वापस से हमने रेल बजट और जनरल बजट को मर्ज कर दिया। ठीक है, श्री विवेक विवेक देबरॉय कमेटी के अंतर्गत हमने इन दोनों बजट्स को वापस से मर्ज कर दिया। ठीक है, एक और टर्म आता है इंटरिम बजट क्या होता है। आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो ना कि ये इंटरिम बजट क्या है। देखो, ऐसी सिचुएशन जब कंट्री के पास आती है ना कि बजट पेश करने का वक्त नहीं बचता, बजट बनाने का वक्त नहीं बचता, स्पेशली इलेक्शंस के टाइम पे ये सारी चीज़ होती है कि बजट तो एक साल के लिए होता है, अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर के लिए होता है, बट इतना टाइम अगर नहीं होता है या तो देश की हालात इतनी ख़राब हो जाती है कि एक साल तक कुछ भी प्लान करना is not so much possible, financial emergency के दौरान ऐसा हो सकता है, तब इंटरिम बजट पेश होता है। मतलब दो महीने के लिए अपकमिंग गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ क्या होगी, दूसरी अलग-अलग मिनिस्ट्रीज़ को कितने पैसे अलोकेट करने हैं, क्या काम करने हैं, क्या प्लान करना है, कौन सी स्कीम रिलीज़ करनी है, कैसे डेवलपमेंट करना है। ये बहुत शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए, है ना, तो वो जो बजट पेश होता है उसको इंटरिम बजट कहते हैं। तो जब तक वो वापस नॉर्मल सिचुएशन नहीं आती तब तक इंटरिम बजट काम करता है, फिर मेन बजट आपका रिलीज कर दिया जाता है, right. So how are you feeling now? आप economic survey, forest survey, budget, ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर चुके हो। So now wait for the new video. मेरे लिए कोई भी सजेशन हो, कुछ भी रिक्वेस्ट हो, comment section, I am reading it on the daily basis. तो जो भी चीज़ें हो, हाउ आर यू फीलिंग, अच्छा बुरा, एग्जाम से related, don't take the risk, ask simply, simply पूछ लो, I am here to answer. ठीक है, चलो आपको मिलती हूँ कमेंट सेक्शन में एंड, uh, नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and जय हिंद।